हम देख रहे हैं कि इस्राइल के पथाल मंजी ने कहा है कि 10 लाग फिलिस्टीने गाजा पट्टी छोड़ दे 1948 से लेके अभी तक एक देश को हतियार के बल्बुते गुलाम करने का यह परंपरा चल रहा है कि अगया है कि इस तरीके से बादी सरकार का यह परादान देखिये हैं हिंदूस्तान है प्रिस्टीन के पक्ष में था और रहे गार आज भारत में जो सरकार चुन के आई है उसने हिंदूस्तान के आजादी का लडाई नहीं लडा है तो हमेशा एंग्रेजी हुकूमत के पक्ष में खड़े रहे हैं और इसलिए नरेंद्रो मोदी का सरकार कालेस्तान के पक्ष में सारे आवाजों को इस तरीके से बुचलना चाहती है फिट इस तरीके से इस्राइल का सरकार हमला बंद करो मोदी जी जेनोसाइड करने वालों का साथ दे रहे हैं इस्राइल का साथ दे रहे हैं गाजा को अस्सीज कर दिया गया है गाजा के बच्चे भूख से मर रहे हैं वहां के लोग बुन्याजी जरूरतों से मरूम हैं लेकिन इस्राइल को रोका नहीं जा रहा है जरूरी और आज यहां पर शांती के लिए युद्ध के खिलाफ अमन के लिए आवाज उठाने के लिए दिल्ली के नागरी कायत है यह बहुत शर्मनाख है भारत सब्सक्राइब है इसराइल के समर्थन में हैं लेकिन हर जगा की आंग जलता